ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज एक जन्वरी दो हजार चौबीस बाबा के महा वाक्य मीठे बच्चे तुम राज रिशी हो तुम्हें राजाई प्राप्त करने के लिए पुरुशार्थ करना है साथ साथ दैवी गुण भी जरूर धारन करने है प्रश्न उत्तम पुरुष बनने का पुरुशार्थ क्या है किस बात पर बहुत अटेंशन चाहिए उत्तर उत्तम पुरुष बनना है तो पढ़ाई से कभी रूठना नहीं पढ़ाई से लड़ने जगडने का तेलुक नहीं पढ़ेंगे लिखेंगे होंगे नवाब इसलिए सदा अपनी उन्नती का खयाल रहे चलन पर बहुत अटेंशन चाहिए देवताओं जैसा बनना है तो चलन बड़ी रॉयल चाहिए बहुत बहुत मीठा बनना है मुख से ऐसे बोल निकलें जो सब को मीठे लगें किसी को दुख ना हो ओम शान्ती मीठे मीठे रुहानी बच्चों प्रती बाब बैट समझाते हैं और पूछते हैं कि आपकी बुद्धी का ठेकाना कहां है मनुष्यों की बुद्धी तो भटकती है कभी कहां कभी कहां बाब समझाते हैं तुम्हारी बुद्धी का भटकना बंद बुद्धी को एक ठेकाने लगाओ बेहद के बाब को ही याद करो ये तो रुहानी बच्चे जानते हैं अब सारी दुनिया तमोप्रधान है, आतमाय ही सतोप्रधान थी, नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार अब तमोप्रधान बनी हैं, फिर बाप कहते हैं सतोप्रधान बनना है, इसलिए अपनी बुद्धी को बाप के साथ लगाओ अब वापिस जाना है और कोई को भी पता नहीं कि हमको वापिस घर जाना है और कोई भी नहीं होगा जिसको डायरेक्शन मिलते हूं कि बच्चे मुझ बाप को याद करो कितनी सहज बात समझाते हैं सिर्फ बाप को याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे और कोई ऐसे समझा न सके बाप ही समझाते हैं जिसमें प्रवेश किया वे भी सुनते हैं पतित से पावन बनने की और उस पर चलने की सबसे अच्छी मत बाप देते हैं बाबा कहते हैं बच्चे तुम ही सतो प्रधान थे अब फिर बनना है तुम ही आदी सनातन देवी देवता धर्म के थे फिर 84 जन्म भोग कोडी मिसल बन पड़े हो तुम हीरे मिसल थे अब फिर बनना है बाबा बहुत सिंपुल बात सुनाते हैं कि अपने को आत्मा समझो आत्माओ को ही वापिस जाना है शरीर तो नहीं जाएगा बाप के पास खुशी से जाना है बाप को जो बाप जो स्रीमत देते हैं उससे ही तुम श्रेष्ट बनेंगे पवित्र आत्माओं मूल वतन में जाकर फिर आएंगी तो नया शरीर लेंगी ये तो निश्चय है न तो फिर वही तात लगी रहे दैवी गुण भी धारन करने हैं तो बहुत फायदा होगा इस्टूडेंट जो अच्छी पढ़ाई पढ़ते हैं वही उच पद पाते हैं ये भी पढ़ाई है तुम कल्प कल्प ऐसे ही पढ़ते हो बाप भी कल्प कल्प ऐसे ही पढ़ाते हैं जो टाइम पास हुआ वर ड्रामा ड्रामा अनुसार ही बाप की और बच्चों की एक्ट चली बाबा राय तो ठीक देते है न बच्चे कहते हैं बाबा हम आपको घड़ी घड़ी भूल जाते हैं यही तो माया के तूफान है माया दीवा बुझा देती है बाप को शमा भी कहते हैं सर्व शक्तिमान अथोरिटी भी कहते हैं जो भी वेद शास्त्र हैं सब का सार बतलाते हैं वे नौलिच फुल है स्रश्टी के आदी मध्यांत का राज समझाते हैं यह ब्रह्मा बाबा भी कहेंगे हम बच्चों को समझाते हैं बाप कहेंगे तुम बच्चों को समझाता हूँ, उसमें ये ब्रह्मा भी आ जाता है, इसमें मूझने की बात नहीं, ये है बहुत सहज, राज योग, तुम राज रिशी हो, रिशी पवित्र आत्मा को कहा जाता है, तुम्हारे जैसा रिशी तो कोई हो न सके, आत्मा को ही रिशी कहा जाता है, शरीर को नहीं कहेंगे, आत्मा है रिशी, राज रिशी, राज कहां से लेते हैं? बाप से, तो तुम बच्चों को कितने खुशी रहनी चाहिए, हम शिवबाबा से राज भाग ले रहे हैं, बाप ने स्मर्ती दिलाई है, तुम विश्व के म पिर पुनर जन्म लेते लेते नीचे उतरते आये हो। देवताओं के चित्र भी हैं। मनुष्य समझते हैं यह जोती-जोत समा गए। अब बाप ने समझाया है एक भी मनुष्य जोती-जोत नहीं समाता। कोई भी मुक्ती जीवन मुक्ती पा नहीं सकते। तो सारा दिन अंदर में बच्चों के विचार चलने चाहिए। जितना याद में रहेंगे उतना खुशी होगी। पढ़ाई पढ़ाने वाला देखो कौन है। स्री क्रिश्न को लर्ड कृष्णा भी कहते हैं। भगवान को क लगता है कि वही Heavenly Godfather, Heaven अर्थाद देवी राजधानी स्थापन कर रहे हैं। सत्यूग में दूसरा कोई धर्म था नहीं। जित्र भी इन देवताओं के हैं। उनको ही आदी सनातन देवी देवता कहा जाता है। यह विश्व के मालिक थे। उन्हों को कहेंगे सत्यूगी, तुम हो संगम युगी, तुम जानते हो बाबा हमको Righteous बनाते हैं। तुम Righteous बनते जाते हो। विकारी को Unrighteous कहा जाता है। यह देवताओं पवित्र हैं, लाइट भी पवित्रता की दिखाई है। Unrighteous माना एक भी कदम Right नहीं। शिवाला एसे उतर वैशिालाई में आ जात ये बातें नया कोई समझा न सके, जब तक तुम उनको बाप का परचे अच्छी तरह न दो, कि वह है Heavenly Godfather, Heaven और Hill दोनों अक्षर हैं, सुख और दुख, सुर्ग और नर्ग, तुम जानते हो भारत में सुख था, अभी दुख है, फिर बाप आकर सुख देते हैं, अब दुख क समय खत्म होना है, बाबा बच्चों के लिए सुख की सौगात ले आते हैं, सब को सुख देते हैं, तब तो सब उनकी बंदगी करते हैं, सन्यासी उदासी भी तपस्या करते हैं, उनको भी कोई न कोई आश जरूर रहती है, सतियुग में ऐसी कोई बात नहीं, वहां और वाले होते ही नहीं, तुम तो अब पुरुशार्थ कर रहे हो, नई दुनिया में जाने के लिए, जानते हो वह है सुक धाम, वह है शांती धाम, यह है दुख धाम, तुम अभी संगम पर हो, उत्तम पुरुष बनने के लिए पुरुशार्थ कर रहे हो, पुरुशार्थ ब लड़ने जगडने का तेलुक नहीं है पड़ेंगे लिखेंगे होंगे नवाब लड़ेंगे जगडेंगे तो नवाब कैसे बनेंगे फिर तमोप्रधान चलन हो जाती है हर एक को अपनी उन्नती का खयाल करना चाहिए बाप कहते हैं ये आत्माएं बाप को याद करो तो विकर में विनाश होंगे और दैवी गुड़ भी धारन होंगे अगर लक्षमी नारायन जैसा बनना है तो बाप नहीं उन्हों को भी ऐसा बनाया है बाप कहते हैं तुम ही ये राज करते थे अब फिर तुमको ही बनना है राजयोग बाप संगम पर ही सिखाते हैं तुम कल्प कल्प ये बनते हो ऐसे नहीं सदैव कल्योग ही चलता रहेगा कल्योग के बाद सत्योग ये चक्र फिरता है जरूर सत्योग में मनुष्य कम थे अब फिर जरूर कम होने चाहिए ये तो सहज समझने की बाते हैं बीती हुई कहानी सुनाते हैं छोटी सी कहानी है वास्ता मैं है बड़ी परंतु समझने में छोटी है 84 जन्मों का राज है तुमको भी आगे मालूम नहीं था अब तुम समझते हो हम पढ़ रहे हैं ये है संगम युक की पढ़ाई अब ड्रामा का चक्र फिरकर आया है फिर सत्योग से लेकर शुरू होगा इस पुरानी स्रष्टी को बदलना है कल युगी जंगल का विनाश होगा फिर सत्योगी फूलों का बगीचा होगा फूल दैवी गुण वाले को कहा जाता है काटा आसुरी गुण वाले को कहा जाता है अपने को देखना है मेरे में कोई अवगुण तो नहीं है अभी हम देवता बनने लायक बन रहे हैं तो दैवी गुण जरूर धारन करना पड़े बाप टीचर सत्गुरु बनकर आते हैं तो कैरेक्टर जरूर सुधारना पड़े मनुष्य कहते हैं सबके कैरेक्टर खराब है लेकिन अच्छा कैरेक्टर किसको कहा जाता है ये भी नहीं जानते तुम समझा सकते हो इन देवताओं के किरेक्टर अच्छे थे न ये कभी किसको दुख नहीं देते थे कोई कի चलन अच्छी होती है तो कहते हैं ये तो जैसे देवी है इनके बोल कितने मीठे है बाप कहते हैं तुमको देवता बनाता हूँ तो तुमको बहुत मीठा बनना पड़े दैवी गुण धारन करने है जो जैसा है वैसा ही बनाएंगे तुम सबको टीचर बनना है टीचर के बच्चे टीचर तुम पांडव सेना हो न पंडो का काम है सबको रास्ता बताना दैवी गुण धारन करने है क्रहस्त व्यभार में भी रहना है, घर में भी सर्विस कर सकते हो, जो आएंगे टीचर करते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे, ऐसे बहुत हैं जो अपने पास गीता, पाठ शाला, खोल, बहुतों की सर्विस करते रहते हैं, ऐसे नहीं कि यहां आकर बैठना है कन्याओं के लिए तो बहुत सहज है मास दो चक्र लगाया फिर गए घर घर का सन्यास तो नहीं करना है तुमको घर से बुलावा आता है तो जाते हो तुमको मना नहीं है इसमें कोई घाटे की बात नहीं है और भी उमंग आएगा हम भी अभी होशियार हुए है घर वालों को भी आप समान बनाकर साथ ले जाएंगे ऐसे बहुत हैं जो घर में रहकर भी सर्विस करते हैं तो होशियार हो जाते हैं बाप मुख्य बात समझाते हैं कि अपने को आतमा समझो और मुझे बाप को याद करो अपनी उन्नती करनी है घर में रहने वालों की यहां रहने वालों से भी अच्छी उन्नती हो सकती है तुमको कभी मना नहीं की जाती है कि घर में नहीं जाओ उन्हों का भी कल्यान करना है जिनको कल्यान करने की आदत पड़ जाती है वर रह नहीं सकते ग्यान और योग पूरा है तो कोई भी बेईजती नहीं कर सकते योग नहीं है तो माया भी थपड लगाती है तो घर ग्रहस्त में रहे कमल फूल समान पवित्र जरूर बनना है बाबा तो फ्रीडम देते हैं भल घर में भी रहो सब यहां आकर कैसे रहेंगे जितने आते हैं उन्हों के लिए उतने मकान आदी बनाने पड़ते हैं कल्प पहले जो कुछ हुआ है वर रिपीट होता रहेगा बच्चे भी व्रद्धी को पाते रहेंगे ड्रामा बिगर कुछ होने का नहीं है यह जो लड़ाईयां आदी लगती हैं इतने मनुष्य आदी मरते हैं यह सब ड्रामा में नूद है जो पास्ट हुआ बैफ फिर रिपीट होगा जो कल्प कल्प समझाया है वही अब भी समझाऊंगा मनुष्य भल क्या भी विचार करें मैं तो वही पार्ट बजाऊंगा जो मेरा नूदा हुआ है ड्रामा में कम जास्ती हो नहीं सकता जो कल्प पहले पड़े थे वही पड़ेंगे हर एक की चलन से साक्षातकार भी होता रहता है ये क्या पड़ते हैं क्या पद पाएंगे अच्छी सर्विस करते हैं समझो अचानक एकसिडेंट हो जाता है तो जाकर अच्छे कुल में जन्म लेंगे बहुत सुखी रहेंगे जितना सुख बहुतों को दिया है उतना उनको भी मिलेगा ये कमाई कभी जाती नहीं है। सत्यूग में तो जहां जीत वहां जन्म होगा। बहुतों को सुख दिया होगा तो गोल्डन स्पून इंदी माउथ मिलेगा। उससे कम तो सिल्वर, उससे कम तो पीतल का मिलेगा। समझ में तो आता है न, कितना हमारा योग है, राजा, रानी, प्रजा, सब बनने वाले हैं। अच्छी रीती नहीं पड़ेंगे, दैवी गुण धारर नहीं करेंगे, तो पद कम हो जाएगा। अच्छे, वा बुरे कर्म जरूर सामने आते हैं। आत्मा को मालूम है, हम कहां तक सर्विस कर रहे हैं। अगर अब शरीर छूट जाए, तो क्या पद पाएंगे, अभी तुम पढ़कर सुधर रहे हो। कोई तो बिगड़ते भी हैं, तो कहेंगे इनकी तकदीर में नहीं है। बाबा तो कितना उच बनाते हैं, साइं के घर से कोई खाली न जाए। अभ अब तक आते रहते हैं, परन्तु अब पतित होने कारण अपने को हिंदू कहलाते हैं। तुम्हारी बुद्धी में ये ग्यान ऐसे हैं, जैसे बाबा के पास है। बाब ग्यान का सागर हैं। बतलाते हैं ये हिस्ट्री जोग्राफी कैसे रिपीट होती है। टीचर भी पड़ाई से जान जाते हैं कि ये कितने माक्स में पास होंगे। हर एक खुद भी जानते हैं। कोई दैवी गुणों में कच्चे हैं, कोई योग में कच्चे हैं, कोई ग्यान में कच्चे हैं। कच्चे होने से नापास हो जाएंगे। ऐसे भी नहीं, आज कच्चे हैं, कल पक्के नहीं हो सकते गैलब करते रहेंगे खुद भी फील करते हैं हम जहां तहां से फेल हो आते हैं फलाने हमसे होश्यार है सीख कर होश्यार भी हो सकते हो अगर दे अबिमान होगा तो फिर क्या सीख सकेंगे मैं आत्मा हूँ ये तो एकदम पक्का कर दो बापने इस मर्ती दिलाई है बाप कहते हैं मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे फिर दैवी गुण धारन होंगे अपनी नब्ज देखनी है कि मैं कहां तक लायक बना हूँ तुम अभी स्रष्टी के आदी मध्य अंत का ज्यान ले रहे हो ये राजियोग की नौलेज सिवाए बाप के कोई सिखला न सके बच्चे सीखते जाते हैं बच्चे पूछते हैं हमारे कुल के ब्रामण कितने हैं ये पूरा पता कैसे पड़े आते जाते रहते हैं अभी नए नए भी निकलते रहते हैं अच्छा, मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रती मात पिता, बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्य सार पहला अपना दैवी केरेक्टर बनाना है दैवी गुण धारन कर अपना और सर्व का कल्यान करना है सब को सुख देना है दूसरा सतो प्रधान बनने के लिए बुद्धी एक बाप से लगानी है बुद्धी को भटकाना नहीं है बाप समान टीचर बन सब को सही रास्ता बताना है वर्दान चलते फिरते अपने द्वारा अस्ट शक्तियों की किर्णों का अनुभव कराने वाले फरिष्टा रूप भव चलते फिरते अपने द्वारा अस्ट शक्तियों की किर्णों का अनुभव कराने वाले फरिष्टा रूप भव जो बहुत कीमती मूल्यवान बेदाग डायमंड होता है उसे लाइट के आगे रखो तो भिन भिन रंग दिखाई देते हैं ऐसे जब आप फरिष्टा रूप बनेंगे तो आप द्वारा चलते फिरते अस्ट शक्तियों के किर्णों की अनुभूती होगी कोई को आपसे सहन शक्ती की फीलिंग आएगी कोई को निर्णय करने के शक्ती की फीलिंग आएगी कोई से क्या कोई से क्या शक्तियों की फीलिंग आएगी स्लोगन प्रतियक्ष प्रमाण वह है जिसका हर कर्म सर्व को प्रिर्णा देने वाला होई जनवरी दो हजार चौबिस अव्यक्त मास के लिए विशेश पुर्शार्थ की पॉइंट्स इस जनवरी मास में विशेश सालेंस की अनुभूती करने तथा ब्रह्मा बाप समान डबल लाइट फरिष्टा बनने के लिए पुर्शार्थ की पॉइंट्स मुर्ली के नीचे लिख रहे हैं यही पॉइंट्स जनवरी मास के पत्र पुस्प में भी रहेंगी क्रपया सभी ब्रह्मा वत्स इसी अनुसार अटेंशन रख रोज एकांत में बैट कम से कम दस मिनिट अव्यक्त सालेंस का अनुभव अवश्य करें तथा पूरा ही दिन डबल लाइट फरिष्टा इस्थिती में रहें अपने स्रेष्ट संकल्पों द्वारा इशारों से कारोबार करके अपने सेवा इस्थानों को सूच्म वतन बनाएं बीच बीच में आपस में मिलकर इन पॉइंट्स पर गहरी रूह रहान करते हुए अनुभवों की लेन देन भी करें हम सबकी ये डबल लाइट इस्थिती तथा सालेंस की गहरी अनुभूती ही परमात्म प्रत्यक्षिता के निमित बनेगी अव्यक्ती सालेंस द्वारा डबल लाइट फरिष्था इस्थिती का अनुभव करो संगम युक की विशेश शक्ती सालेंस की शक्ती है सालेंस में रहने से डबल लाइट फरिष्था इस्थिती सहज बन जाती है इस इस्तिती में कोई भी कारे का बोज नहीं रहता इसके लिए कर्म करते बीच बीच में निराकारी और फरिष्टा स्वरूप की ड्रिल करते रहो जैसे ब्रह्मा बाप को साकार रूप में देखा सदा डबल लाइट रहे सालेंस की इस्तिती द्वारा सैकंड में बच्चों को नजर से निहाल किया ऐसे फालो फादर करो तो सहज ही बाप समान बन जाएंगे अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती